आज लौकी का एक टेस्टी सा नाश्ता उनके लिए है जो कि लौकी नहीं खाते। अगर एक बार इस तरह से नाश्ता बनाओगे तो लौकी भर भर के खाना पसंद करोगे। तो उसके लिए हमें क्या करना है, एक लौकी ले लेना है और इसको अच्छे से छील लेना है और छील कर इसको बीच में से कट कर लेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। और लौकी को कद्दूकस कर लेंगे। देखिए मैंने अपना लौकी कद्दूकस कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे। लौकी को बर्तन में डाल देंगे और इसमें डालेंगे 50 ग्राम बेसन और इसी के साथ साथ हम लेंगे सूजी रवा, इसको भी हम दो चम्मच इसमें डाल देंगे। और इसी के साथ साथ हम अपने सभी बेसिक मसाले इसमें डाल देंगे। जो भी आपको मसाले पसंद हो वो इसमें ऐड करें। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। और इसी के साथ साथ हम इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस, इसको भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। मैं आपको फिर से याद दिला दूं, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे और जो हमने कटोरी से, जिस कटोरी से हमने बेसन डाला था उस कटोरी को भरकर हम इसमें पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम पैन लेंगे और उसको गैस पर रख देंगे और इसमें डालेंगे Oil, घी, आप कुछ भी इसमें डाल सकते हो। और जितना भी हमारा बैटर है उस सारे को इस पैन में डाल देंगे और चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे। गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है, जिससे कि हमारा जो ये टेस्टी सा चीला परांठा आप कुछ भी बोलो वो नीचे से जले नहीं। इसे पाँच से छः मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। आप चाहो तो इसके, इसको ढक भी सकते हो, वरना आप ऐसे भी इसको बनाकर तैयार कर सकते हो। ये बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। जैसे ही ये एक तरफ से सिक जाएगा, हम एक प्लेट पैन पे रखेंगे और उसको पलट देंगे और पलट कर दोबारा से पैन में दूसरी तरफ से डाल देंगे। इसी तरह से दो से तीन मिनट हम इसको दूसरी तरफ से अच्छे से सीखने देंगे। तो देखिए हमारा जो टेस्टी टेस्टी सा lauki ka nashta है वो बनकर तैयार हो चुका है। एक बार बनाइए और सभी को अच्छे से खिलाइए। तो देखिए हमारा नाश्ता बन चुका है। अब आप चाहो तो इसको ऐसे भी चटनी के साथ खा सकते हो, आप चाहो तो इसको बीच में से कट भी कर सकते हो, क्योंकि ये बड़ा है तो ऐसे ही नहीं खाया जाएगा। तो हम इसको चाकू की मदद से इसके चार पीस बना लेंगे। और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करें।